खान पान ये दोनों ही चीजे स्वास्थ्य से जुड़ी हुई हैं। जग रहना अच्छी बात है, लेकिन कई बार लोग चिकित्सा और सेहत के बारे में कुछ ब्रह्म पाल लेते हैं। तो आज हम आपको चिकित्सा क्षेत्र से जुड़े कुछ ऐसे ही ब्रह्म बता रहे हैं, जिन्हें लोग सच मानते हैं। सप्लीमेंट स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। आम तोर पर लोग मानते हैं कि हिल्थ सप्लीमेंट लेना सेहत के लिए अच्छा होता है। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि ये कैंसर होने की संभावनाओं को बड़ा देता है। ठंद से लोग बीमार होते हैं। ऐसा नहीं है कि ठंद से लोग बीमार होते हैं। असल में ठंडे और सुखे मौसम में की टानू जादा तेजी से फैलते हैं। दिमाग का केवल 10 प्रतिशत इस्तिमाल होता है। ये ब्रह्म है कि इंसान अपने दिमाग का केवल 10 प्रतिशत हिस्सा ही इस्तिमाल करता है। दिमाग का पूरा इस्तिमाल होता है, लेकिन हर काम के लिए अलग-अलग हिस्से का इस्तिमाल होता है, च्विंग गम पेट से बाहर नहीं निकलता, ऐसा नहीं है कि च्विंग गम पेट में ही रहता है, असल में ये हमारे पेट में पच नहीं पाता और ऐसे ही निकल जाता है, अंधेरे में पढ़ने या पास से टीवी देखने से आखें खराब होती है असल में ऐसा नहीं है इससे आपको आखों में कुछ देर के लिए दर्ध हो सकता है और आप डॉक्टर को भी दिखा सकते हैं लेकिन इससे आखें खराब नहीं होती है दिन में 8 गलास पानी पीना चाहिए आपको दिन में 2.5 लीटर पानी पीना चाहिए इससे आपकी पानी की जरूरत पूरी हो जाती है खाना खाने के बाद एक घंटे तक थेरना नहीं चाहिए ऐसा माना जाता है कि खाने के बाद पानी में थेरना ठीक नहीं होता लेकिन थेरने का खाली पेट या भरे पेट होने से कोई संबंध नहीं है शेव करने से बाल कड़े और काले होते हैं बाल जब छुटे होते हैं तो इसकी वजह से ये आपको कड़े लगते हैं क्यूंकि ये चुपते हैं, लेकिन जब ये बड़े हो जाते हैं, तो ये मुलायम लगते हैं, ऐसे ही जब शेव करते हैं, तो त्वचा पर हेयर डॉट्स दिखाई देते हैं, तो त्वचा के मुकाबले गहरे रंग के होते हैं, पिरियर्ड के दौरान गर्भवती होना आपको बता दे कि पुरुष का स्पर्म स्त्री में साथ दिनों तक सुरक्षित रहता है, तो स्त्री पीरियर बाद पहले या कभी-कभी इसके दौरान भी गर्भवती हो सकती है। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है।